खबरीवा से हैं जहां टिकातन पुर्वा पंचायत के ग्राम पतिहन पुर्वा निवासी राम चंदर दिवेदी के द्वारा तैसीलदार से मांग की गई है कि ग्राम में सरकारी नाले में जो आतिक्रमण किया गया है उसे हटाया जाए अन्यथा तैसील परिसर में आमर अनश किया जाएगा इसमें किसान ने कुछ लोगों पर आरोप लगाते हुए शिकायत की है कि आज उस नाले से निकल भी नहीं पा रहे है चारों तरफ से खेती बचाने के लिए बांदिया गया है अब एक ही रास्ता नाला था मवेश्यों को नदी पानी पिलाने के लिए ले जा कोई आम रास्ता नहीं है जिससे की पूरी फसल बरबाद हो जाती है लागातार फसल बरबाद होने से किसान को भारी आर्थिक छती भी हो रही है इससे बच्चों के भविश पर संकट खड़ा हो गया है सरपंच सचिव से कई बार समस्या को बताया गया लेकिन उनकी समस्या कोई समाधान नहीं हुआ नयाई की मांग करते हुए कि सामने जल्द कारवाई की मांगी है पतिहन टोला क्या समस्य आपके हैं कि कानों से खुलबाया जाए क्योंकि हम लोग इतना तस्ते हैं कि आदमी कहीं से कहीं कोई जाने सकता है आदमी निकलने कि जगह नहीं है मवेशियों के भाद छोड़े हम सरपंच सिकेटरी सबको बोल चुका हूं लेकिन कोई सुनने वाला अच्छे पढली जोडर कितनी थी यह पढ़ी पचास कड़ी है ना सबक़्या की है यह होए हैं पचास में मतलना दस प्रोड़े का पांच फिट नहीं है आप नाबे ती रोड कहां तक आती है यह लोड नधी तब गई हुए है जबकिए सबक्ले कोई अन्मी किधर से जान सकता है इसलिए हमारी समस्या का सुना जाने तो हम आगे के लिए और करवाही करने के तैयार हो जाएंगे हमारा यही एक हुआ है